इन सीटों पर मामला भाटी साहब, मैं चाहूंगा आप भी जरूर यहां पर आइए। समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता प्रवक्ता राजकुमार भाटी साहब हमारे साथ मौजूद है। भाटी साहब, मैं चाहूंगा यहां आइए, आप इस तरफ आगे आइए। यशवंत जी यहां पर पूरा आंकड़ा बता रहे हैं और क्योंकि इन्होंने यह कहा है कि सात सीटें ऐसी हैं जो बीजेपी के लिए खतरे की घंटी है, लेकिन बीजेपी के लिए खतरे की घंटी है, आप क्या इस खतरे की घंटी को अपनी फेवर में तब्दील कर सकते हैं सर? बताइए भाटी साहब। राजकुमार भाटी जी इस वक्त हैं हमारे एलईडी के सामने। सर, नगीना, फूलपुर, बाराबंकी, इटावा, रायबरेली और बदायूं, ये सात सीटें, क्या कहेंगे इन सात सीटों के बारे में भाटी साहब, बताइए।
नहीं, देखिए, जो यशवंत जी का और सी वोटर का जो सर्वे, जो ओपिनियन पोल है, उस पर तो कोई संदेह जाहिर मैं नहीं करना चाहता, लेकिन कई बार क्या होता है कि ऐसे लोग मिल जाते हैं जो एक तरफ एक पार्टी के समर्थक होते हैं, वो ज़्यादा मिल जाते हैं, लेकिन जो ये रिजल्ट दिखाए जा रहे हैं, परिणाम इसके बिल्कुल बहुत अलग होंगे।
जी। जी।
जैसे आपने पश्चिम की अभी शुरू के पहले पहले और दूसरे चरण की सीटें दिखाई कुछ, उनमें कैराना, सहारनपुर, मेरठ, मुजफ्फरनगर, चारों सीटें हम बहुत ज़्यादा
जी। जी।
ये वो वाले, ये सीटें भाटी साहब वो वाली गिनवा रहे हैं जो आपको एक फीसदी वाले मार्जिन पे भी दिखानी है।
बहुत ज़्यादा मार्जिन
अभी भाटी साहब उस पर आएंगे, एक और दिलचस्प आंकड़ा है।
भाटी साहब अभी रुकिए, अभी अभी एक
भाटी साहब सुनिए,
नहीं,
आंकड़ा बाकी है।
भाटी साहब नहीं, भाटी साहब ये बताइए यहां क्या किया आपने बदायूं में तीसरी बार प्रत्याशी दे दिया, बताइए आपकी पार्टी की हवा थी।
मैं मैं बदायूं हम किसी भी कीमत पर नहीं हार रहे, बदायूं हम जीत रहे हैं, कैराना हम बहुत अच्छे मार्जिन से जीत रहे हैं, मेरठ हम जीत रहे हैं, मुजफ्फरनगर हम जीत, मुजफ्फरनगर में बीजेपी के कार्यकर्ता कह रहे हैं कि समाजवादी पार्टी जीत रही है।
जी। चलिए भाटी साहब, मैं मैं आपको रोकूं, एक और दिलचस्प आंकड़ा दिखाता हूं।
एक टिप्पणी मैं जरूर करना चाहूं आपसे माफी के साथ, जब ओपिनियन पोल दिखाया जा रहा है और चुनावी समीक्षा की जा रही है, उस समय चैनल पे मंदिर का फोटो दिखा के घंटी बजा के धार्मिक माहौल तैयार करना, ये चुनावी आचार संहिता का भी उल्लंघन है, पत्रकारीय मानदंडों का भी उल्लंघन है, पत्रकारिता का मर्यादा का भी उल्लंघन है।
हाँ बोलिए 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 जी, बोलिए बोलिए।
ये मैं चैनल को अपनी शिकायत दर्ज करा रहा हूं कि इस तरह की आचार संहिताओं का उल्लंघन न किया जाए।
ठीक है भाटी साहब, आप वेटरन लीडर हैं, आपने आपकी आपने अपनी बात की, हमने अपनी बात को सुना। भाटी साहब, एक और बड़ा दिलचस्प बड़ा दिलचस्प आंकड़ा मैं आपको दिखाता हूं। हालांकि जो आपने कहा मंदिर दिखाता, हम ये एक प्रतीक चिन्ह के तौर पर हर स्टेट का दिखा रहे हैं, ठीक है, आपकी बात भी हमने रखी।
नहीं, प्रतीक प्रतीक तो बहुत हैं उत्तर प्रदेश में।
लेकिन अब देखिए एक और आंकड़ा, राजकुमार भाटी साहब यहां मौजूद हैं और हमारे पैनल के दो और जो हमारे वरिष्ठ सहयोगी, वरिष्ठ पत्रकार हैं, उनसे भी हम बात करें। लेकिन एक और पेच है, यशवंत देशमुख जी ने एक और पेच दिखाया है, इस पेंच को कैसे कौन टाइट करेगा यह दिलचस्प है देखना। देखिए सात सीट ऐसी है उत्तर प्रदेश में जहां पर एक फीसद का स्विंग किसी का भी खेल बिगाड़ सकता है, किसी का बना सकता है। ये सात सीटें कौन कौन, सात सीटें कौन कौन सी है देखिए, फिरोजाबाद, जौनपुर, मुरादाबाद, मुजफ्फरनगर, संभल, धौरहरा, ये और इसके अलावा अमरोहा, यानी कुल सात सीटें। लेकिन ये सात की सात सीटें यशवंत जी बीजेपी की, यानी nda की।
यही यही खेल है, यही मैं आपको समझाना चाह रहा था कि जब आप स्वीपिंग मार्जिन के साथ में जाते हैं तो उस स्वीपिंग मार्जिन में अक्सर होता है कि मार्जिनल सीट्स आपकी तरफ जाती हैं, लेकिन यह फायदे का भी सौदा है और नुकसान का भी, क्योंकि अगर चीजें जरा सी भी पलटी, जिस तरह भाटी साहब कह रहे हैं, जरा सी भी उस तरफ पलटी तो सबसे पहले आपके हाथ से मार्जिनल सीट्स निकल के दूसरी तरफ जाती भी हैं। तो सवाल यह है, यहां से जो लड़ाई है, जिस जगह पे आज हमारे आंकड़े बता रहे हैं,
लेकिन यशवंत जी एक परसेंट वाला तो, तो पूरे खतरे में है ये तमाम सीटें।
ये एक परसेंट वाला आंकड़ा मैंने कल भी आपसे बोला था, और मैंने क्या बोला था कि इन एक परसेंट के मार्जिन वाली सीटों पे जो आंकड़े आ रहे हैं हम धर जरूर दे रहे हैं जनता के सामने, जनता के आंकड़े हैं, त्वदीयमस्तु गोविंदा तुभ्यमेव समर्पयेत।
जी
लेकिन इस सीट पर आप बोलेंगे पक्के से ये जीत रहे हैं तो ब्रह्मा जी भी आके खड़े हो जाएं तो यहां नहीं बोल सकते कि ये पक्के से जीत रहे हैं।
चलिए।
इसलिए मैं अपने आप को अब पूरी ईमानदारी के साथ में आंकड़े जो है वो दर्शक दर्शकों और जनता के सामने रख रहा हूं, लेकिन जहां पे जो जो कमी या गड़बड़ी होने की संभावना है हम वो भी पूरी ईमानदारी से बता रहे हैं।
ठीक है यशवंत जी, हमारे साथ विनोद अग्निहोत्री साहब मौजूद है, राकेश शुक्ला साहब भी।
एक एक एक
सर मैं आपको भी यहां पर बुलाना चाहूंगा क्योंकि ये मामला बहुत फंसा हुआ है। यहां पर देखिए एक परसेंट के मार्जिन पर दिखा रहे हैं सात सीटें और अब ये दो पूरा आंकड़ा हमारे सामने है।
जब तक वो आंकड़े नहीं जी मैं आ जाता हूं।
यशवंत जी मैं चाहूंगा आप इस तरफ आइए ताकि जी जी भाटी साहब बताइए सर।
रोहित जी, एक मैं केवल कह दे, हमारा अपना जो सर्वे और हमारी जो रिपोर्ट है उसके अनुसार यूपी में बीजेपी 40 से ऊपर नहीं जा रही और पूरे देश की स्थिति यह है कि हर स्टेट में बीजेपी की सीटें कम हो रही हैं।
जी चालीस से ऊपर नहीं जा रही। जी।
आपका सर्वे भी ज़्यादातर राज्यों में सहमत हैं हम, लेकिन जैसे गुजरात दिखा रहे हैं और ये उत्तराखंड और हिमाचल, उनमें भी एक एक दो दो सीट कम होगी।
जी, ठीक है। मैं विनोद अग्निहोत्री साहब क्या कहेंगे, देखिए एक परसेंट के स्विंग वाली ये सीटें और सारी nda की है, अमरोहा, धरोहरा, फिरोजाबाद, जौनपुर, मुरादाबाद, मुजफ्फरनगर, संभल, यानी ये कुल सात। क्या कहेंगे इन पर सर आप? यहां पर तो बीजेपी के लिए खतरे की घंटी है।
देखिए, एक परसेंट का स्विंग मतलब बहुत कम होता है और खतरे की घंटी दोनों के लिए होती है, खाली बीजेपी के लिए क्यों है?
जी, जी,
जो एक परसेंट से पीछे है हो सकता है वो और पिछड़ जाए या कवर कर ले, लेकिन इलेक्शन मैनेजमेंट में जो बीजेपी को महारत हासिल है, जो आखिरी बॉल तक बैटिंग करने की बीजेपी की जो एक रणनीति है या उसका एक उसके अंदर जो कुशलता है, उसका चुनाव प्रबंधन है, बूथ मैनेजमेंट है, तो इसलिए बीजेपी कई बार जो एक परसेंट दो परसेंट स्विंग वाली सीटें होती है उनमें अपनी बढ़त बनाए रखती है।
जी, जी,
ये एक है चुनौती। लेकिन अब यहाँ जो जिन सीटों का बात कर रहे हैं, अब जो धौरहरा है, और धौरहरा से एक जमाने में जितिन प्रसाद जीतते थे, जितिन प्रसाद पीलीभीत लड़ रहे हैं, तो धौरहरा में जितिन प्रसाद बीजेपी, अगर जितिन प्रसाद खुद चुनाव ना लड़ते तो धौरहरा सीट में वो बीजेपी की पूरी मदद कर सकते थे।
जी बिल्कुल, जी,
लेकिन अब खैर उनकी उनकी पोलिंग जब होगी तब होगी।
रेखा वर्मा वहां से, जी जी,
रेखा वर्मा है। इसी तरह अब फिरोजाबाद सीट है, फिरोजाबाद सीट समाजवादी पार्टी का गढ़ है, वो रामगोपाल जी के बेटे अक्षय यादव वहां से रहे हैं, तो अब वहां पर समाजवादी पर जो एक परसेंट का स्विंग है वो जाहिर समाजवादी पार्टी पूरी ताकत लगा देगी, बूथ मैनेजमेंट भी करेगी और सब करेगी, तो वहां स्थिति बदल सकती है ऐसी सीट पर।
जी, बिल्कुल। ठीक है जी, जी, बीएसपी से चुनाव लड़ रहे हैं।
जौनपुर की मैं बता दूं आपको, आज ही खबर आई है कि धनंजय सिंह की पत्नी वहां बीएसपी से उम्मीदवार हो रही हैं, अब वहां समीकरण बदल सकते हैं।
समीकरण इसलिए बदलेंगे क्योंकि अगर वो साठ सत्तर हजार भी वोट काट ले गई तो सीधे सीधे बीजेपी का नुकसान होगा।
हाँ, बीजेपी का नुकसान होगा कृपाशंकर सिंह का मैनेजमेंट है।
तो ये माइक्रो लेवल के मैनेजमेंट हैं जो कि समझ में नहीं आते कई बार।
ठीक है सर, मैं एक रिएक्शन यहां पर राकेश शुक्ला साहब।
एक मुरादाबाद सीट का मैं और बता दूं, मुरादाबाद सीट पे जो एस टी हसन जो वहाँ के लोकल एमपी थे, उनका टिकट काट के एक महिला को दिया।
जी जी, रुचि वीरा को दिया जी।
हाँ, अभी दो दिन पहले तक एस टी एस एन का पूरा ग्रुप जो है उनके चुनाव में नहीं लगा था, लेकिन हाल ही में खबर आई है कि अब एस टी एस एन को मना लिया गया है और उनका ग्रुप जो है रुचि वीरा के लिए लग गया है। तो अब देखिए, सम जो अभी यशवंत कर रहे हैं, ये एक परसेंट दो परसेंट वाले हैं, जब स्थानीय समीकरणों में बदल भी सकते हैं,
ये बदल सकता है सर। राकेश शुक्ला साहब, मैं चाहूंगा तीन फीसद के स्विंग वाली सीटें, इनके बारे में बताइए। बदायूं, बाराबंकी, इटावा, गाजीपुर, कन्नौज, नगीना, फूलपुर, रायबरेली और रामपुर।
देखिए
इसमें से देखिए तीन सीटें सपा की हैं और बाकी सारी की सारी सीटें nda की हैं अगर बीजेपी की बात करें।
देखिए जो गाजीपुर है, गाजीपुर तो सपा के लिए तीन परसेंट मत कहिए, आप ये कहिए कि समाजवादी पार्टी जीतेगी, क्योंकि मुख्तार अंसारी का जो निधन के बाद वहाँ पे उनका अफजाल अफजाल अंस, अफजाल अंसारी को वहाँ पे वोट मिलेगा।
जी जी भाटी साहब आपसे डिबेट आप इस तरफ आ जाएंगे जी जी
कन्नौज सीट पे यदि अखिलेश चुनाव लड़ते हैं तो वहाँ पे टफ हो जाएगा भारतीय जनता पार्टी के लिए, लेकिन यदि अखिलेश नहीं लड़ते तो ये भारतीय जनता पार्टी चुनाव निकाल सकती है कन्नौज का।
जी जी।
अब आ जाइए फूलपुर। फूलपुर में जो फाइट है, मेरे पास जो जानकारी वो ये है कि चाहा ये जा रहा था कि पल्लवी पटेल फूलपुर से चुनाव लड़े, लेकिन किन्हीं कारणों से पल्लवी क्रॉस वोटिंग करने के बाद भी भारतीय जनता पार्टी में नहीं आ पाई, तो एक ये एंगल फंसा हुआ है, इसलिए भारतीय जनता पार्टी वहाँ मैनेजमेंट चाहती थी बेहतर मैनेजमेंट, वो शायद इसी वजह से सीट फंसी हुई है।
जी। जी बिल्कुल। जी।
रायबरेली में यदि प्रियंका वाड्रा वहां से चुनाव लड़ती हैं तो कांग्रेस एक तरफा जीत हासिल करेगी, लेकिन यदि प्रियंका नहीं लड़ती तो भारतीय जनता पार्टी भी इसीलिए अभी तक कैंडिडेट नहीं दी है
कोई दिक्कत नहीं।
जी।
कि कांग्रेस का कैंडिडेट देखने के बाद ही वो अपना कैंडिडेट उतारेगी।
रामपुर सर,
रामपुर में आजम खां की तरफ की जो नाराजगी है वो मुझे लगता है कहीं ना कहीं सपा के लिए भारी साबित ना हो जाए। तो ये तो ये इस तरीके से ये सारी सीटों का जो समीकरण है, मैं इन दो सीटों में बात करूंगा।
ये स्थिति है।
अमरोहा में जो पिछली बार दानिश अली जीते उस बीएसपी से, उसका मूल कारण ये था
जी। जी
गठबंधन
कि मुस्लिम और जाटव ये दोनों उनके
दोनों साथ में पड़े,
दोनों एक तरफा पड़ा था और आरएलडी भी साथ में था, तो जाट वोट भी मिला था उनको,
साथ गए और छह साढ़े छह लाख छह साढ़े छह लाख वोट दानिश अली को मिले थे, क्योंकि वहां ये दोनों वोट बहुतायत है और उसकी वजह से वो दानिश अली बीएसपी से जीते। लेकिन इस बार इस बार कांग्रेस के साथ जाटव वोट जाएगा क्या, सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति।
आरएलडी भी था ना।
ये बड़ा सवाल है। ठीक है सर।
तो अब अब आप आ जाइए इस पे जौनपुर पे।
जी
जौनपुर में अभी गया था, वहां कृपा शंकर सिंह का घोर विरोध है, लेकिन उनके पास विकल्प नहीं था। लेकिन अब कला रेड्डी को जो बीएसपी ने जो टिकट दे दिया है उससे वो सीट फंस गई है भारतीय जनता।
जी। जी।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। <laughs> इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP News आपको रखे आगे।